हेलो एवरीवन, कोलकाता में ट्रेनी डॉक्टर के साथ जो घिनौनी घटना हुई है वो देश भर में इस चीज़ पर काफ़ी गुस्सा है। और मेरा मकसद इस वीडियो को बनाने का सिर्फ और सिर्फ एक है कि आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक ये वाली जानकारी पहुंच पाए कि जो चीज़ें हो रही है दुनिया में वो बहुत ज़्यादा गलत है। अपने बच्चों को सिखा पाएँ ताकि कि हम लड़कियों को जिस निगाह से देख रहे हैं वो गलत है और हमें किसी भी लड़की की ज़िंदगी को बर्बाद करने का, उसके साथ ये कांड करने का हक नहीं है। भगवान ने उसे ज़िंदगी दी है और उसे ख़त्म करने का राइट किसी भी लड़के को नहीं दिया है। पश्चिम बंगाल के कोलकाता के आरजी कर मेडिकल कॉलेज की एक ट्रेनी डॉक्टर की हत्या है वो अब एक राष्ट्रीय मुद्दा बन गई है। फिलहाल इसकी जांच है वो सीबीआई कर रही है और कहा भी जा रहा है कि मतलब जैसे पहले रिपोर्ट में दिखाया जा रहा था कि ये सिर्फ एक लड़के का काम है और उसने एक्सेप्ट भी कर लिया है कि ये रेप मैंने किया है, लेकिन ऐसा नहीं है। अब पोस्टमार्टम रिपोर्ट से पता चला है कि ये गैंग रेप है और इसको छुपाया भी जा रहा है। ना अभी तक डॉक्टर का किसी का बयान आया है, ना हॉस्पिटल की तरफ से किसी ने भी बाहर आकर कोई भी बयान दिया है। और यहाँ तक कि जब लड़की के मम्मी पापा को सुबह खबर पहुंचाई गई, फिर वो बारी बारी से कॉल कर रहे थे। जब वो हॉस्पिटल पहुंचे तो तीन घंटे तक उन्हें वेट भी करवाया गया। और एक लड़की जो मतलब नाइट शिफ्ट कर रही है वो रात को अपने वर्क प्लेस पर ये सब होता है तो सेफ कहाँ है लड़की के लिए। हम कह सकते हैं कि वो रात को जा रही थी या उसने छोटे कपड़े पहन रखे थे या फिर वो रास्ते में अकेली थी तो ये हो गया। तो चलो फिर भी इल्ज़ाम कई बार लड़की पर डाल देते हैं क्योंकि लोगों की ये थिंकिंग है। लेकिन अब आप सोचो कि एक लड़की जो हॉस्पिटल में है वो अब ऑन ड्यूटी है और वो रेस्ट करने के लिए सेमिनार में जाती है, सेमिनार में जहाँ पर इतनी मतलब एक सेफ जगह होती है हॉस्पिटल की, क्योंकि वो खुद उस जगह पे काम कर रही है, वहाँ के डॉक्टर्स हैं, लेकिन वहाँ पर उसके साथ गैंग रेप होता है, किसी को पता चल, नहीं चलता। और यहाँ तक कि उसकी कंडीशन, एक तो होता है चलो रेप हो, पहले सुनते थे कि रेप, फिर गैंग रेप, और फिर इसके बाद अब ऐसा इतनी घिनौनी हरकत कि उस लड़की को पहचानना मुश्किल हो रहा है। उसकी हर एक बॉडी का हर एक पार्ट इंजर है और यहाँ तक कि उसकी आंखें फूट चुकी है, मतलब उसने जो स्पेक्स लगा रखे थे उसका कांच फूट के उसकी आंखों में घुस गया और उसकी जो टांगे थी वो 90 डिग्री के एंगल पर मुड़ चुकी थी, उसके नेल सारे टूट चुके थे, उसकी मतलब बॉडी का हर एक पार्ट है वो बिल्कुल बिखर गया है, उसको पहचानना मुश्किल हो रहा है। ऐसी आप यदि सोशल मीडिया पर जाकर वो न्यूज़ देखोगे वहाँ पर तो आपको पता चलेगा कि उस लड़की की क्या कंडीशन हुई है। और यहाँ पर अब क्या होता है कि जब ये सब चीज़ें होती है तो दो दिन के लिए देश में उठाव किया जाता है, लोग कैंडल मार्च भी करते हैं, लोग हम इस चीज़ों के बाहर हड़ताल भी कर देंगे, सब कुछ कर देंगे, लेकिन तीन या चार दिन के बाद वापस से ये सब चीज़ें शांत हो जाएगी। हमारे देश में ऐसा कोई कानून नहीं है, इतना कोई सख्त कानून बना दिया जाए कि लड़कों की रूह कांपने लग जाए लड़कियों को हाथ लगाने से पहले ही, तो ही ये सब चीज़ें रुकनी बंद होगी, वरना अब लड़कियां घर से बाहर निकलने में भी डरने लगी है।
एक बताओ कि इतनी साल उस लड़की को पढ़ाया लिखाया, डॉक्टर बनाया, जब उसे काबिल बनने के थोड़ा सा ही मतलब पास आए, उस लड़की की ज़िंदगी छीन ली। किसको हक मिला है इस लड़की की ज़िंदगी का मतलब छीनने का? और एक होता है कि मतलब चलो ठीक है, उस चीज़ के मामले में डॉक्टर बताएं या कुछ भी बताएं, इतना सब होने के बावजूद भी वहाँ पर हमला किया गया है। उनमें जितने भी सबूत थे उनको मिटाने की कोशिश भी की जा रही है, जबकि उनमें ये कहा जा रहा है कि हाँ ये तो है ना लड़की के सपोर्ट में थे और वो यहाँ पर तोड़ फोड़ कर रहे हैं क्योंकि कार्रवाई नहीं हो रही, जबकि ऐसा नहीं है। जो भी इन केस में है इन्वॉल्व, वो किसी ऊंची पार्टी से हो सकता है या उसका हाथ कई बड़ों में हो सकता है, ताकि ये सबूत मिटाए जा रहे हैं। आप बताओ कि डॉक्टर्स ने बयान तक दिए नहीं है, तीन से चार दिन हुए हैं, उसके भीतर ही वहाँ कंस्ट्रक्शन का काम शुरू हो चुका है। तो अभी क्या ज़रूरी थी जब तक ये चीज़ें सोल्व नहीं हो जाती? तो साफ साफ दिख रहा है कि इस केस में सरकार को इन्वॉल्व होना पड़ेगा, तभी ये चीज़ें हैं वो दूर होगी। इतनी हैवानियत फैल चुकी है लोगों में और अब एक पेरेंट्स की ये ड्यूटी बन चुकी है कि वो अपने बच्चों को न्यूज़ दिखाए या ये चीज़ें दिखाए, संस्कार दे। चलो ठीक है, बच्चों को आज हम ये चीज़ हम कहते हैं कि बच्चों को हम नहीं दिखा रहे, नहीं, उनको ये वाली न्यूज़ दिखाओ, उनको बताओ कि ये चीज़ें गलत है, लड़की को ऐसी निगाह से नहीं देखना है, उनको संस्कार देने की ड्यूटी आपकी है। पेरेंट्स को ही बताना पड़ेगा कि लड़कियों को किस निगाह से देखना है, चाहे आप उन्हें प्यार से समझाओ चाहे वहाँ पर गुस्से से समझाओ, लेकिन ये करना बहुत ज़रूरी है आने वाले टाइम में, वरना लड़कियों को पढ़ा लिखा कर कामयाब करने का क्या फ़ायदा जब लड़कियाँ बाहर निकलने से ही डरेगी। यहाँ पर चाहे आम जनता हो चाहे फिल्म इंडस्ट्री के लोग हो, हर एक कोई फ़िलहाल इसी टॉपिक पर काफ़ी ज़्यादा चिंतित है। हर किसी ने अपनी चिंता जताई है। बिग बॉस के फेम मुनव्वर फारूकी है, उसने भी एक कविता लिखी है इस पर, जो लोगों को सोचने पर मजबूर कर देगी। आप सुनोगे ना तो आपकी भी आंखों से आंसू आने लगेंगे कि एक लड़की की ज़िंदगी कितनी मुश्किल होती है। वो गुजरती रही इम्तहानों से, गंदी नज़र वाले मेहमानों से, वो जलती आई है ज़मानों से, वो आज फिर से डर कर आई है दुकानों से। कोई कहता है लक्ष्मी है, कोई कहता है बरकत हुई है, कोई कहता है बोझ उसको, तो कोई कहता है मुबारक हो आपके घर लड़की हुई है। रात बहुत थी, कपड़े ऐसे पहने थे, अकेली निकली थी, ये कैसा तर्क है, वो जानवर है, उम्र वक्त कपड़े उसके लिए क्या फ़र्क पड़ता है। जो बैठती थी माँ बाप की पलकों पे, वो आज खून से लथपथ पड़ी है, मुबारक हो आपके घर बेटी हुई है। ये कविता मुनव्वर फारूकी ने सुनाई है, सोशल मीडिया पर शेयर की है। इसके बाद आयुष्मान खुराना ने भी एक अपना रिएक्शन दिया है इस हैवानियत पर। उन्होंने कहा है कि काश मैं लड़का होती, मैं भी बिना कुंडी लगाकर सोती, काश मैं भी लड़का होती, झल्ली बनकर दौड़ती, सारी रात दोस्तों के साथ फिरती, काश मैं लड़का होती। कहते सुना है सबको लड़की को पढ़ाओ लिखाओ सशक्त बनाओ, लेकिन जब पढ़ लिख कर डॉक्टर बनती तो मेरी माँ ना खोती काश मैं लड़का होती, शायद मैं लड़का होती तो आज मैं जिंदा होगी होती। तो यहाँ पर यही है कि लड़का होती तो मैं जिंदा होती, लड़की हूँ तो मुझे जीने का हक नहीं है, मेरी ज़िंदगी छीनने का हक किसी और के हाथ में है। आप हमें अपना ओपिनियन ज़रूर रखना, वीडियो को लाइक करना, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि हर एक लोगों तक ये वीडियो पहुँच सके, ताकि वो अपने बच्चों को इस चीज़ के लिए एजुकेटेड कर पाए कि किसी लड़की की ज़िंदगी को छीनने का हक किसी भी लड़के को या किसी भी इंसान को नहीं दिया। भगवान ने उन्हें भी जीने का हक है। आपका इस पर क्या कहना है ज़रूर बताना।